दोस्तों, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए सोर्सेज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं और गलत सोर्सेस आपकी तैयारी में बहुत ज़्यादा मुश्किलें भी पैदा कर सकती हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी से पहले सोर्सेज का सही चुनाव।
सो बेसिकली हम लोग इस लेसन में देखने वाले हैं सबसे पहली चीज़ तो कि must read books for UPSC CSE, मतलब ये ऐसे बुक्स हैं जो कि आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, इनको आप किसी दूसरे बुक के साथ सब्सटीट्यूट कर सकते हो बट कम्प्लीटली उसको स्किप नहीं कर सकते। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको एंशिएंट हिस्ट्री अच्छी नहीं लगती है तो आपने उसको पूरी तरह से स्किप कर दिया, नहीं। इसमें जो भी मैं booklist बताऊंगा, अगर आपको उससे कोई ज़्यादा अच्छी बुक लगती है या किसी बुक के साथ अगर आप ज़्यादा कंफर्टेबल हो तो आप उसको उस बुक से सब्सटीट्यूट कर सकते हो, रिप्लेस कर सकते हो, बट टोटली स्किप नहीं कर सकते। इसमें हम लोग देखेंगे books with high cost benefit ratio, मतलब जिसका सीबी रेशियो ज़्यादा हो। इसका मतलब अगर आप 200 पेजेस की बुक पढ़ रहे हो तो एटलीस्ट 4 से 5 क्वेश्चंस आने के प्रोबेबिलिटी होने चाहिए। तभी ऐसा नहीं है कि आपने पूरा एक ग्रंथ पढ़ डाला 1000 पेजेस का और उससे मात्र क्वेश्चन आने के प्रोबेबिलिटी है एक या वो भी नहीं। तो ऐसी बुक्स को हम लोग नहीं देखेंगे, हम लोग ऐसी बुक्स को देखेंगे जिसका कि कॉस्ट बेनिफिट रेशियो ज़्यादा हो। सोर्सेज को लिमिटेड रखा है, ज़्यादा एग्जॉस्टिव नहीं, ऐसा सोर्सेज रखा है जिसे आप 5 टू 6 मंथ्स में कंप्लीट कर सकते हो, ताकि आपको ऑप्शनल और बाकी अदर Prelims के you know test papers, Mains के टेस्ट पेपर्स के लिए इनफ टाइम, Current Affairs के लिए इनफ टाइम मिले। तो हम लोग सिर्फ उसी सोर्स को देखेंगे, बहुत ही लिमिटेड रिसोर्स को देखेंगे जो कि एग्जॉस्टिव बिल्कुल ना हो। And the most important thing कि आपको एक बुक को 10 बारी पढ़ना है rather than reading 10 books one time, क्योंकि एट द एंड आपको एग्जाम में क्या याद रहता है वही मैटर करता है। तो आपको एक बुक को 10 बारी रिवाइज करना है, हालांकि 10 सोर्सेज को एक बार पढ़ने से। तो चलिए booklist सेशन को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम बात करेंगे Prelims सिलेबस की। जैसा कि आप जानते हैं Prelims में आपके दो पेपर होते हैं, first GS paper, second C SET के लिए। तो सी सेट के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, पहले हम जीएस पर्सपेक्टिव से यहाँ पर बात करेंगे। बात करते हैं मेंस सिलेबस की। मेंस में आपके चार जीएस के पेपर होते हैं। जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए आपको क्या-क्या सोर्स प्रेफर करना है। सो, सबसे पहले हम हिस्ट्री की बात करेंगे। हिस्ट्री में एंशिएंट हिस्ट्री के लिए आपको आर एस शर्मा की ओल्ड एनसीईआरटी प्रेफर करनी है। मेडिवल हिस्ट्री के लिए old NCERT by Satish Chandra. Modern history के लिए old NCERT by Bipin Chandra. Art and culture के लिए आपको इलेवेंथ की फाइन एंड आर्ट्स की एनसीईआरटी प्रेफर करनी है। साथ में ही आप किसी भी इंस्टीट्यूट के क्लास नोट्स को प्रेफर कर सकते हैं। पोस्ट इंडिपेंडेंस के लिए ट्वेल्थ क्लास की पॉलिटिकल साइंस की NCERT politics in India since independence आपको रेफर करनी है।
वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए अर्जुन देव की वर्ल्ड एनसीईआरटी पार्ट वन आपको प्रेफर करना है, contemporary world history by Arjun Dev. Next हम ज्योग्राफी की बात करेंगे तो ज्योग्राफी के लिए आपकी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की एनसीईआरटी प्रेफर करनी है, जिसमें आपको इलेवेंथ में टू दो एनसीईआरटी है और ट्वेल्थ में आपकी दो एनसीईआरटी है। इन दोनों को आपको प्रेफर करनी है। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडियन सोसाइटी के लिए। इंडियन सोसाइटी के लिए आप विजन आईएएस का मटेरियल पढ़ सकते हो, जो कि दो पार्ट में अवेलेबल है, और साथ ही साथ आप social problems in India by Ram Ahuja को भी आप प्रेफर कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉलिटी के लिए। पॉलिटी के लिए आपको एनसीईआरटी जो प्रेफर करनी है वो democratic politics one and democratic politics two, Indian constitution at work and political theory, ये चार एनसीईआरटी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देन स्टैंडर्ड बुक में आपको इंडियन पॉलिटी बाय लक्ष्मीकांत आपको प्रेफर करनी है। उसके बाद आपको जो लास्ट में प्रेफर करना है वो बेयर एक्ट्स हैं। सो हम आगे बात करेंगे गवर्नेंस। गवर्नेंस के लिए आप governance in India by Laxmikant की एक बुक है जिसको आप प्रेफर कर सकते हो, बेस्ट बुक है। नेक्स्ट इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए आप विजन आईएएस का मटेरियल और अदर देन दैट आप the globalisation of world politics by Bellis Smith का आप बुक प्रेफर कर सकते हो। नेक्स्ट हम सोशल जस्टिस की बात करेंगे। सोशल जस्टिस के लिए आप नवीन कुमार चंद्रा आईएएस जो थे इनकी बुक्स हैं, बहुत ही अच्छी बुक है, इसको आप प्रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इकोनॉमिक की। इकोनॉमिक्स के लिए आपको जो एनसीईआरटी पढ़नी है, Indian economic development eleventh class की एनसीईआरटी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इंट्रोडक्टरी मैक्रो इकोनॉमिक्स भी आपको जो ट्वेल्थ क्लास की है वो पढ़नी है। ये दो एनसीईआरटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आपको स्टैंडर्ड बुक्स के लिए आप नितिन सिंघानिया की बुक्स को प्रेफर कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी की। इन्वायरमेंट के लिए इसमें मार्केट में बेस्ट जो बुक है वो पी एम एफ आई एस की है, तो आप इन्वायरमेंट के लिए पी एम एफ आई एस को प्रेफर कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे डिजास्टर मैनेजमेंट। डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए आप पवनीत सिंह की बुक्स को प्रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए आप सिक्स्थ एडिशन की बुक है रवि पी अग्रहरी की, जो अभी करंट एडिशन है वो सिक्स एडिशन है, तो इस बुक्स को आप प्रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंटरनल सिक्योरिटी की। इंटरनल सिक्योरिटी की जो बुक है आपकी अशोक कुमार आईपीएस हैं, challenges to internal security of India, ये बुक्स आप प्रेफर कर सकते हैं। इथिक्स के लिए आपको प्रेफर करनी है लेक्सिकॉन की बुक्स, क्रॉनिकल की, या तो अदर देन दैट आप जी सुब्बा राव की बुक्स को प्रेफर कर सकते हैं। कोई भी एक आपको प्रेफर करना, दोनों बेस्ट बुक हैं।
तो हम Current Affairs की बात करेंगे। Current Affairs में आपके दो मेजर पॉइंट हैं, पहला कि न्यूज़पेपर, सेकंड मैगजीन। तो न्यूज़पेपर के लिए जैसा कि आप जानते हैं कि दो न्यूज़पेपर बहुत ही फेमस हैं, पहला द हिंदू, सेकंड आपका इंडियन एक्सप्रेस। तो इन दोनों में से आप कोई भी फॉलो कर सकते हो, बट अगर कोई इनिशियली प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहा है तो मैं बोलूँगा कि आप इंडियन एक्सप्रेस को फॉलो करिए, क्योंकि द हिंदू का जो लैंग्वेज है वो थोड़ा सा हार्ड है। तो अगर आपका इनिशियल टाइम है तो इंडियन एक्सप्रेस को फॉलो करिए, देन आप जंप कर सकते हैं द हिंदू पे। बट अगर आपकी चॉइस है तो आप दोनों में से कोई एक भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों बेस्ट हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे मैगजीन के लिए। तो मैगजीन में आप देखो दो मैगजीन्स मैं सजेस्ट करूंगा जिसमें से आपको कोई भी एक फॉलो कर लेनी है। फर्स्ट आप वाजीराम की मैगजीन फॉलो कर लीजिए, या तो आप विजन आईएएस की फॉलो कर लीजिए, दोनों बेस्ट हैं, आप कोई एक फॉलो कर सकते हैं इसमें में से।